यहाँ पर एक CRT TV मेरे पास है जो कि बिल्कुल डेड कंडीशन में है। ये ख़राब किस वजह से हुई, सबसे पहले वही बता दूँ। हाई वोल्टेज आने की वजह से यह ख़राब हो चुकी है। अब इसमें पावर सेक्शन का जो फॉल्ट है वो कैसे आप ठीक करेंगे, यहाँ पर सबसे पहले मैं एक ब्रश लेके इसको क्लीन करता हूँ। काफ़ी ज़्यादा धूल इसमें जमी रहती है, आपने भी देखा होगा CRT TV के अंदर सबसे ज़्यादा धूल रहती है। उसे चाहे तो बार बार आप क्लीन कर सकते हैं, बट ज़रूरी नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है। तो चलिए जल्दी से मैं इसको क्लीन करता हूँ ब्रश से, जहाँ पर इसके फॉल्ट है उस सेक्शन को क्लीन करके आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पर देखिएगा एक कंपोनेंट जो कि इसके पावर सेक्शन में रहता है, जो कि हाई वोल्टेज से फटता है। देखिए इसके केबल को ट्रेस करता हूँ, ये स्विच है, स्विच से जा रही है केबल यहाँ पर देखिए ये कनेक्टर पे, यहाँ पर कनेक्टर पे। अब उसके बाद देखिए उसके बगल में एक कंपोनेंट लगा है जो कि फट चुका है, ये वाला। ये देखिए मेटल ऑक्साइड वेरिएस्टर टाइप का रहता है जो कि अप्रॉक्स साढ़े तीन सौ चार सौ वोल्टेज अचानक से आने पर फट जाता है। ये प्रोटेक्शन के तौर पे लगाया जाता है, Z O B M O B type का रहता है। अब यहाँ पर देखिए ये इसके फटने के साथ साथ फ्यूज भी हमारा बर्न हो जाता है क्योंकि ये पैरेलल पे लगा होता है। अब यहाँ पर काफ़ी छोटा सा फॉल्ट है, अगर हाई वोल्टेज पे आपकी टीवी अचानक से ख़राब हो जाए तो आप सबसे पहले इसी कंपोनेंट को देखिए, उसके बाद फ्यूज के चेक कीजिए। तो यहाँ पर फोकस करके दिखाता हूँ आपको, देखिए फ्यूज यहाँ पे बर्न हो चुका है, देख सकते हैं आप, बिल्कुल आपको दिख रहा होगा अंदर वायर जल चुकी है। इसकी जगह पे आप नॉर्मली कोई सा भी फ्यूज लगा लीजिए जो कि आप एसी सप्लाई पे देते हैं, और ये वेरिएस्टर है तो डाल दीजिए, नहीं है तो कोई बात नहीं। आ, लेकिन हाई वोल्टेज से फिर से आप प्रोटेक्शन चाहते हो तो यहाँ पर इसी नंबर का वेरिएस्टर डाल सकते हैं, या फिर आप के तीन सौ पिचासी नंबर का डाल सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए टीवी हमारी चल पड़ी। वीडियो पसंद है तो लाइक।